Hello friends, welcome back to my channel. मैं आज आपके साथ Bharwa mirch की recipe शेयर करने वाली हूँ और ये मिर्च बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत चटपटी लगती है। आप बिना भूख के भी इन मिर्च का स्वाद ले लेंगे ना तो खाना ज़रूर खाएँगे। और ये एक साइड डिश है, तो कैसे बनती है Bharwa mirch देख लेते हैं। recipe देखने से पहले फ्रेंड्स मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले नए नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको इन टाइम मिलते चले जाएँगे। और कमेंट्स करना ना भूलिए, लाइक भी कीजिए। तो चलिए अब फटाफट देख लेते हैं कैसे बनती है ये masala mirch। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मिर्च ले ली है और इन मिर्च को हमें बीच में से चीरा लगाना है। ये देखिए इस टाइप से मैंने लगा के रखा है और मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी भी कैसे लगाना है। तो देखिए ये मिर्च को मैं काट के आपको चीरा लगा के दिखाती हूँ। ऐसे चाकू की हेल्प से थोड़े आराम से काटिएगा, ऐसे काट के चीरा लगा देंगे। और आप चाहें तो इसके बीज अलग कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं करती हूँ। आप चाहें तो बीज अलग कर सकते हैं, अगर आपको बीज पसंद ना हो तो। तो देखिए इस तरह से सारी मिर्चियाँ मैंने काट के रख। चलिए अब करते हैं मिर्च के अंदर भरने वाले मसाले की तैयारी। तो ये मैंने दो चम्मच ले लिया है सौंफ और आधा चम्मच जीरा और मेथी के दाने आधा चम्मच से भी कम लिए हैं मैंने। तो इन चीज़ों को हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है, हल्का सा इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है, बहुत ज़्यादा इन्हें रोस्टेड नहीं करना है। तो देखिए ये रोस्टेड हो गए हैं, इन्हें ठंडा करके हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे। तब तक के हम तैयारी कर लेते हैं। ये ले लिया है मैंने धनिया पाउडर दो चम्मच और थोड़ी सी लाल मिर्च ली क्योंकि ये मिर्च फीकी है इसलिए। और ये लिया है अमचूर powder, one and half teaspoon हम लेंगे अमचूर पाउडर। धनिया पाउडर दो चम्मच लिया था स्टार्टिंग में, फिर मिर्च ली, फिर अमचूर पाउडर और एक चम्मच लिया है मैंने नमक। अब इसी मिक्सी के जार में ये रोस्टेड मसाले डाल देते हैं हम और इन्हें हम पीस लेंगे, एकदम महीन पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए पीस के कुछ इस तरीके से महीन पाउडर बन गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसकी, लगता है कि अब खा लूँ। तो देखिए एक बोल में हमने निकाल लिया ये सारा पाउडर और इसे कुछ चार पाँच चम्मच पानी से हम भिगा लेंगे। देखिए इस तरीके से भिगा लेना है।
ये देखिए, आप चाहे तो इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट चाहिए तो, बट मैंने नहीं किया है। तो कुछ इस तरीके से पेस्ट बना लेना है और अब हम इन मिर्चों में भरते हैं ये पेस्ट। तो देखिए अब इसमें मैं भर के दिखाती हूँ आपको। ये थोड़ा सा ले लिया और उंगली और अंगूठे की हेल्प से हमें फील कर देना है मिर्च में ऐसे, और ऐसा थोड़ा पिंच करते हुए बचा मटेरियल निकाल लेना है। इसी तरीके से हम सारी मिर्चियों को भर के रेडी कर लेंगे। देखिए मैं दूसरी मिर्च भी भर के दिखा रही हूँ आपको ऐसे। अच्छा ज़्यादा ज़्यादा मसाला भरिएगा तो बहुत अच्छी लगेगी। मसाला भरने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करना है। ये देखिए, तो इन सारी मिर्च को मैं भर के तैयार कर लेती हूँ। अब इधर मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है और मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। अब तेल गर्म होने के बाद मैं सारी मिर्चियों को डाल लूँगी। देखिए भर के रेडी है और हमारा ऑयल भी हो गया है अब गर्म। तो हम सारी मिर्चियाँ इसमें डाल देते हैं। ये देखिए ऐसे सारी जो बचा के रखी है अभी वो भी डाल दूँगी मैं। और इन्हें थोड़ा अलट पलट कर लेते हैं और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक थोड़ा संभल के डालना क्योंकि हमने इसके मसाले में भी नमक ऐड किया है। और फिर मिक्स कर देंगे और इन्हें हर एक एक मिनट बाद मिक्स करते रहना है, स्पैचुला चलाना है। मैंने यहाँ पे एक पैन का यूज़ किया है, आप चाहे तो कढ़ाई में बना लें। तो देखिए अलटते पलटते हुए कुछ इस तरीके से हुई है मिर्च। और बीज हर एक मिनट में पलटना है, दस मिनट लगेगा आपको बनाने को। और थोड़ी देर के लिए हम इनसे ढक भी देंगे, ढक्कन से ढक देंगे ताकि और अच्छे से पक जाए ये। और बिल्कुल भी तीखी नहीं लगेगी, बहुत ही अच्छी लगेगी टेस्ट में। आप ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी ये masala mirch. तो हमारी मिर्च रेडी है सर्व करने के लिए। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स।